आज मैं आपके साथ एक शानदार etf की स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी शेयर करने वाला हूं, जिसको अगर आपने पिछले पाँच सालों में निफ्टी बीस के अंदर यूज़ किया होता तो आपके ओवरऑल रिटर्न्स बनते 208 परसेंटेज, जबकि अगर आपने निफ्टी बीस के अंदर इन्वेस्ट किया होता पाँच सालों पहले तो आपके रिटर्न्स होते सिर्फ 100 परसेंटेज। वहीं पर अगर एक्स I R R के टर्म्स में बात करें तो पिछले पाँच सालों में निफ्टी बीस ग्रो हुआ है सिर्फ 12.32 परसेंटेज के एक्स I R R से, लेकिन वहीं हमारी स्ट्रेटेजी की बात करें तो वहाँ पर निफ्टी बीस ने 67 परसेंटेज के X I R R returns generate करके दिखाए हैं। पिछले फाइव इयर्स में H D F C small cap two fifty E T F जो है उसमें अगर आपने अपना पैसा इन्वेस्ट किया होता तो आपका पैसा ग्रो होता सिर्फ 4.5 परसेंटेज के एक्स I R R से। वहीं पर हमारी स्ट्रेटेजी के अंदर इसके अंदर जो एक्स I R R निकल कर आया है वो है 245 परसेंटेज। इस स्ट्रेटेजी को बैकटेस्ट करने के लिए मैंने 12 best etf चूज किए जो काफ़ी सेफ हैं और पिछले पाँच सालों में उनका ट्रेडिंग वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा रहा है, जिसकी वजह से आपको कोई लिक्विडिटी इश्यूज ना फेस करने पड़े। सभी ETFs के डिटेल्ड बैक टेस्टेड रिजल्ट्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, साथ ही स्ट्रेटेजी क्या है इसको भी हम डिटेल में समझेंगे। इस स्ट्रेटेजी को मैं पर्सनली पिछले दो सालों से यूज़ करते हुए आया हूं, तो मेरे पास काफ़ी सारा एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, काफ़ी सारी नई चीज़ें आपको आज सीखने मिलेगी। शुरू करने से पहले अगर आप नए हो इस चैनल पर तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं हर हफ्ते ऐसे ही वैल्यूएबल वीडियोज़ आपके लिए लाते रहता हूँ। तो आज ही मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाओ एंड पोस्ट नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर ऑन कर देना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपडेट आपसे मिस ना हो। So first let me explain the strategy. ये एक स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है। स्विंग ट्रेडिंग का मतलब होता है आपने कोई भी चीज़ आज खरीदी और उसको आप दो दिन, तीन दिन या फिर एक हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ते के बाद सेल करते हो, जब भी, भी आपको राइट टाइम नज़र आता है। मैं काफ़ी सारी स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज यूज़ करता हूँ, जिसमें से ये वाली सबसे सेफ और काफ़ी ज़्यादा रिवॉर्डिंग है, इसलिए मेरी फेवरेट भी है। और ये स्ट्रेटेजी इतनी सेफ क्यों है, तो यहाँ पर हम सिर्फ सारे ETFs में ट्रेड करने वाले हैं। जिनको नहीं पता, ETFs काफ़ी सारे स्टॉक्स का एक बास्केट होता है। तो अगर आप एक अच्छे etf में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हो, वहाँ पर आपका पैसा ज़ीरो होने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जब भी आप किसी etf के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हो तो वहाँ पर इनडायरेक्टली आप अपना पैसा 50 टू 60 स्टॉक्स के बास्केट में इन्वेस्ट कर रहे हो, जिसकी वजह से आपका रिस्क काफ़ी कम हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई हो चुका है। अगर उस etf के एक दो स्टॉक ज़ीरो भी हो जाते हैं, फिर भी बाकी सारे जो स्टॉक्स होंगे वो उसका लॉस कवर कर लेंगे एंड ओवरऑल आपका etf लॉन्ग टर्म के अंदर आपको प्रॉफिट्स ही जनरेट करके देने वाला है। उसका चार्ट हमेशा ऊपर ही जाएगा। अच्छे ETFs के ज़ीरो होने के चांसेस बहुत कम है। ऐसे ही अच्छे ETFs के बारे में अगर आपको जानना है तो आप मेरा ये वीडियो चेकआउट कर सकते हो इस वीडियो के बाद, जिसके अंदर मैंने ऐसे काफ़ी सारे अच्छे etf share करे हैं। अब ये हाई रिवॉर्डिंग कैसे हैं चलिए वो समझते हैं। उसके लिए हमें ओवरऑल स्ट्रेटेजी क्या है वो समझना पड़ेगा। इस स्ट्रेटेजी के अंदर आप कोई भी इंस्टॉलमेंट एक बार में नहीं करोगे किसी भी etf के अंदर। सपोज एग्जांपल लेते हैं निफ्टी बीस etf का। यहाँ पर अगर ये स्ट्रेटेजी हमें निफ्टी बीस के अंदर एग्जीक्यूट करनी है तो मान लीजिए मैं फिफ्टी थाउजेंड निफ्टी बीस के अंदर इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, तो मैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ एक बार में ही नहीं डाल दूंगा निफ्टी बीस के अंदर, मैं उसके दस पार्ट्स बना लूँगा। ये नंबर हर एक के लिए अलग हो सकता है, आप चाहो तो पाँच पार्ट बना सकते हो, छः पार्ट बना सकते हो, जिस भी नंबर के साथ आप फ्लेक्सिबल हो। अब अगर निफ्टी बीस के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए हमने फिफ्टी थाउजेंड के टेन पार्ट्स बना लिए, फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड करके, तो ये सारे ही इंस्टॉलमेंट्स हमें कब इन्वेस्ट करने हैं इसके बारे में बात करते हैं, किस तरीके से हमें सारे ट्रांजेक्शन्स एग्जीक्यूट करने होते हैं। तो यहाँ पर हम बेसिकली एवरेजिंग यूज़ करेंगे। एवरेजिंग बहुत इजी कॉन्सेप्ट है। आप कोई भी स्टॉक अगर आज परचेज करते हो, वो थोड़ा सा नीचे चले जाता है, उसके बाद आप फिर से उसके अंदर इन्वेस्ट करते हो, वो और नीचे चले जाता है, उसके बाद आप फिर से इन्वेस्ट करते हो। लेकिन नॉर्मल एवरेजिंग के अंदर प्रॉब्लम ये आती है कि आपको ये नहीं पता होता कि आपको एवरेज आखिर करना कब है, और उसके साथ ही गिरते हुए स्टॉक्स या फिर ETFs के अंदर आपको एक फियर भी रहता है कि क्या ये राइट टाइम है एवरेज करने का, नहीं है, और आप बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिस कर देते हो लोअर मार्केट्स में इन्वेस्ट करने की। तो इस स्ट्रेटेजी के अंदर हम एक फिक्स नंबर रखने वाले हैं। सपोज निफ्टी बीस मैंने आज परचेज कर लिया, अब मेरा फर्स्ट एवरेजिंग का नंबर है फाइव परसेंटेज। ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा, two percentage, three percentage, four percentage, आपको किस नंबर के ऊपर अपना फर्स्ट एवरेजिंग करना है। तो जब भी निफ्टी बीस अपने फर्स्ट परचेज प्राइस से माइनस फाइव परसेंटेज आ जाएगा, तब मैं अपना फर्स्ट एवरेजिंग करूँगा, यानी जो सेकेंड इंस्टॉलमेंट था वो मैं तब इन्वेस्ट करूँगा। अब थर्ड इंस्टॉलमेंट मुझे कब करना है, तो फाइव इंटू टू जो कि होता है टेन। तो जब भी निफ्टी बीस फिर से अपने एवरेज प्राइस से, मतलब मेरा जो भी इन्वेस्टमेंट होगा वो अपने एवरेज प्राइस से माइनस टेन परसेंट चले जाएगा, वहाँ पर मैं मेरा थर्ड इंस्टॉलमेंट इन्वेस्ट करूँगा। उसी तरीके से नेक्स्ट एवरेजिंग हम करेंगे जब निफ्टी बीस फाइव इंटू थ्री यानी कि माइनस फिफ्टीन परसेंटेज तक गिर जाएगा। तो इसी तरीके से आपको कंटिन्यू एवरेजिंग करते जाना है जब तक निफ्टी बीस गिरते जा रहा है। और यहाँ पर हर एक पॉइंट पर आपका एक टारगेट नंबर फिक्स रहेगा। ये तीन नंबर्स आपको सेट करने पड़ेंगे। फर्स्ट होगा कि आपको अपने अमाउंट को कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है, ये नंबर आपके पास होना चाहिए। सेकंड, आपके पास फिक्स टारगेट होना चाहिए। और थर्ड, आपके पास एक फिक्स एवरेजिंग नंबर होना चाहिए। अब सपोज अगर मेरा first averaging number minus two percentage है, तो मैं अपना पहला एवरेजिंग माइनस टू परसेंटेज पे करूँगा, second averaging minus four percentage पे, third averaging minus six percentage पे, फिर माइनस एट, माइनस टेन। इस तरीके से आपका जो भी फर्स्ट एवरेजिंग नंबर होगा उसको आप आगे मल्टीप्लाई करते जाओगे टू से, थ्री से, फोर से, फाइव से, और इसी तरीके से आप अपने सारे ही पार्ट्स को उस etf के अंदर इन्वेस्ट करते जाओगे। ये एवरेजिंग आपको करनी है जब भी आपका इन्वेस्टमेंट अपने एवरेज प्राइस से उतने परसेंटेज गिर जाए। सो आई होप आपको ये एवरेजिंग वाला पार्ट समझ आ गया होगा। तो अब ये तो हमने डिस्कस किया कि आपको बाय कब कब करना है। अब बात करते हैं सेल करने की, क्योंकि यहाँ पर आप एक फिक्स टारगेट रखने वाले हो, हर एक पॉइंट के ऊपर आपका टारगेट वही रहेगा। सपोज निफ्टी बीस के अंदर मैं फाइव परसेंटेज का टारगेट रखता हूँ, मैं वैसे सारे ही ETFs में फाइव परसेंटेज के आसपास ही टारगेट रखता हूँ। तो अगर आपका टारगेट फाइव परसेंटेज है तो जब तक आपका वो फाइव परसेंटेज का टारगेट मीट नहीं होता आपके टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट के ऊपर, तब तक आपको एवरेज करते जाना है।
और जब तक आप एवरेज करते जा रहे हो, एक पॉइंट ऐसा ज़रूर आएगा जहाँ से आपका etf वापस राइज होना शुरू होगा। वो जैसे ही राइज होगा तब आपको जिस पॉइंट के ऊपर फाइव परसेंटेज का टारगेट मिल रहा है वहाँ पर आपको अपना ओवरऑल अब तक आपने जितना भी पैसा इन्वेस्ट किया है वो सेल कर देना है। सो, यहाँ पर हमने बाय कब करना है ये डिस्कस कर लिया, सेल कब करना है ये डिस्कस कर लिया, और साथ ही कितने पार्ट्स के अंदर आपको टोटल अमाउंट इन्वेस्ट करना है ये हमने डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पर ऐसा नहीं होगा कि आपका सिर्फ टेन परसेंट ही पैसा यूटिलाइज हो रहा है, बाकी नाइन्टी परसेंट यूटिलाइज नहीं हो रहा है, ये चीज़ नहीं होने वाली। आप एक साथ टेन या फिर इलेवन या फिर ट्वेल्व जितने भी नंबर के साथ आप कंफर्टेबल हो उतने ई टी एफ्स के अंदर एक साथ ये स्ट्रेटेजी यूज़ करोगे। जैसे कि मैं पर्सनली दस ई टी एफ्स के अंदर एक साथ ये स्ट्रेटेजी यूज़ करता हूँ, तो वहाँ पर सबसे पहला मेरा इंस्टॉलमेंट जो जाता है सारे ई टी एफ्स में एक साथ चले जाएगा। उसके बाद मैं एटी परसेंट का अपना कैपिटल बैकअप में रखता हूँ, या तो मैं उसको लिक्विड बीज में इन्वेस्ट कर देता हूँ या फिर किसी भी लिक्विड etf के अंदर। तो जैसे ही एवरेजिंग अपॉर्चुनिटीज़ मिलती जाती है मैं लिक्विड ई टी एफ्स में से निकाल के वापस से एवरेजिंग करते जाता हूँ सारे ही दस ई टी एफ्स के अंदर। तो इसकी वजह से आपका मनी रोटेशन बहुत फास्ट हो जाता है। तो चलिए मैं इसको डिटेल में बाद में डिस्कस करता हूँ, पहले मैं आपके साथ बैक टेस्टेड रिजल्ट शेयर कर लेता हूँ, जिसकी वजह से आपको बेटर समझ आएगा कि किस तरीके से यहाँ पर सारी चीज़ें वर्क कर रही है। सो, जैसा कि हमने स्ट्रेटेजी के एक्सप्लेनेशन में समझा था कि कुछ चीज़ें हमें पहले से डिफाइन करनी पड़ेगी, तो उसमें से पहली चीज़ है टारगेट। तो बैक टेस्टिंग के लिए जो मैंने टारगेट कंसिडर किया था वो था फाइव परसेंटेज। सारे ही ई टी एफ्स हम सेल करेंगे फाइव परसेंटेज के टारगेट के ऊपर। सेकेंड चीज़ जो हमें कंसिडर करनी थी वो थी हमारा फर्स्ट एवरेजिंग नंबर। तो यहाँ पर जो हमने फर्स्ट एवरेजिंग नंबर हमारा कंसिडर किया है वो है minus five percentage. And third चीज़ जो हमें डिफाइन करनी पड़ेगी वो है हमारा टोटल पार्ट्स, कितने पार्ट्स के अंदर हम मैक्सिमम नंबर ऑफ एवरेजेस करने वाले हैं। तो वो चीज़ हमने यहाँ पर टेन कंसिडर करी है। और बैक टेस्टिंग के लिए जो मैंने टाइमलाइन सेलेक्ट करी है वो पिछले पाँच सालों की है, जिसमें स्टार्ट डेट था फर्स्ट जनवरी 2018 और एंडिंग डेट था थर्टी अक्टूबर 2023। और ये पाँच सालों की बैक टेस्टिंग मैंने कैसे करी है, तो जिन लोगों को गूगल फाइनेंस शीट्स यूज़ करना आता है उनको पता होगा कि हम काफ़ी सारी फार्मूलाज अप्लाई करके गूगल फाइनेंस शीट्स के अंदर ही बैक टेस्टिंग कर सकते हैं किसी भी स्टॉक्स या फिर किसी भी ई टी एफ्स की। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पर करी, गूगल फाइनेंस शीट के अंदर इन सभी ई टी एफ्स का पिछले पाँच साल का डेटा पुल किया और बाद में ढूंढ निकाला कि किसके अंदर कितने बाइज हो रहे हैं, कितने सेल हो रहे हैं और कितने प्रॉफिट जनरेट हो रहे हैं। अगर मैं आपको निफ्टी बीस का एग्जाम्पल दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो निफ्टी बीस के अंदर मैंने फर्स्ट जैन 2018 से लेकर थर्टी अक्टूबर 2023 तक का टाइमलाइन सेलेक्ट किया था। वहाँ पर फाइव परसेंटेज का sell target, minus five percentage का एवरेजिंग प्राइस और टेन पार्ट्स तक मैक्सिमम एवरेजिंग। लेकिन किसी भी बार ये टेंथ पार्ट तक गया ही नहीं। यहाँ पर मैंने फार्मूलाज अप्लाई करे हैं जिसकी वजह से मुझे ये सारे ट्रांजैक्शंस मिल गए कि थर्ड जनवरी 2018 को मेरा फर्स्ट बाई एग्जीक्यूट हुआ था, वो सेल हो गया ट्वेंटी सेकेंड जैन पर। उसके बाद ट्वेंटी थर्ड जैन को भी मेरा नेक्स्ट बाय एग्जीक्यूट हुआ था। उसके बाद E T F five percent target पे आया ही नहीं, वो नीचे चले गया, तो मेरा सेकंड एवरेजिंग एग्जीक्यूट हुआ। E T F minus five percentage तक गिर गया, इसलिए मुझे सेकंड एवरेजिंग एग्जीक्यूट करना पड़ा। और उसके बाद फाइव परसेंटेज टारगेट हमें फिर से मिला और वो सेल हो गया ट्वेंटी सेवन जुलाई टू थाउजेंड एटीन को। तो इसी तरीके से आप सारे ट्रांजैक्शंस देख सकते हो, जितने भी बाई ट्रांजैक्शंस हैं वो यहाँ लेफ्ट में दिख रहे हैं, जितने सेल ट्रांजैक्शंस हैं वो राइट में दिख रहे हैं। वो कौन सी कौन सी डेट को एग्जीक्यूट हुए, कितने कितने परसेंटेज के टारगेट्स मिले, ये सारी चीज़ें हमें पता चल जाती है। अगर आपको गूगल फाइनेंस शीट के फार्मूलाज यूज़ करना आता है तो आप भी ये बैक टेस्टिंग कर सकते हो। सो, मैंने पहली बैक टेस्टिंग के अंदर माइनस फाइव परसेंटेज का फर्स्ट एवरेजिंग नंबर सिलेक्ट किया था और उसके रिजल्ट्स देखने के बाद मैंने माइनस टू परसेंटेज के साथ भी बैक टेस्टिंग रिजल्ट्स देखे, माइनस टू परसेंटेज के फर्स्ट एवरेज नंबर के साथ। तो उसके रिजल्ट्स तो और भी ज़्यादा बेहतर निकल कर आए, जो हम अभी देखने वाले हैं। और ये बैक टेस्टिंग करने में मेरा काफ़ी ज़्यादा टाइम गया, सिर्फ आप लोगों के लिए इतनी सारी मेहनत करता हूँ मैं। तो वीडियोज़ में अगर मेहनत नज़र आती है तो प्लीज़ वीडियोज़ पर लाइक ड्रॉप कर दिया करो, कमेंट्स करके जाया करो, काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलता है मेरे वीडियोज़ को आपके हर एक लाइक कमेंट शेयर से, और नई ऑडियंस को मेरे वीडियोज़ रिकमेंड होते हैं, तो प्लीज़ कर दिया करो, साथ में ग्रो करना है हमें। और रिजल्ट्स देखने से पहले जिनको अब तक एक्स I R R और एब्सोल्यूट रिटर्न्स के बीच का डिफरेंस नहीं पता, उनको मैं समझा देता हूँ, क्योंकि ये काफ़ी ज़रूरी है डिफरेंस जानना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट का, ठीक है। सपोज़ आपने वन लाख रुपीज़ की फिक्स्ड डिपॉजिट करवाई है और वो तीन साल के लिए करवाई है। फिक्स्ड डिपॉजिट पर आपको इंटरेस्ट रेट मिल रहा है सिक्स परसेंटेज का। तो तीन साल के बाद आपको आ, कितने ओवरऑल रिटर्न्स मिलेंगे, वो होंगे nineteen thousand one hundred and two rupees. So यहाँ पर आपको तीन सालों के अंदर टोटल रिटर्न्स कितने मिले, तो वो थे नाइनटीन परसेंटेज, ठीक है, उन्नीस हज़ार रुपये के आपको ओवरऑल रिटर्न्स मिले। और ये नाइनटीन परसेंटेज है एब्सोल्यूट रिटर्न्स, यहाँ पर टाइम वैल्यू कंसिडर नहीं करी गई है, जिसकी वजह से आपको ये नहीं पता चल पाता कि सालाना आपका पैसा कितने परसेंटेज से ग्रो हुआ। तो वो जानने के लिए एक टर्म होता है जो कि है एक्स I R R. तो यहाँ पर आपका X I R R basically क्या होगा, तो वो होगा सिक्स परसेंटेज, यानी ईयर ऑन ईयर आपका पैसा सिक्स परसेंटेज से ग्रो हुआ है। सो ये डिफरेंस होता है एक्स I R R और एब्सोल्यूट रिटर्न्स में। एंड ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टिंग के वक्त ये X I R R number काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है, आपको उसी पे ध्यान देना चाहिए कि कितने परसेंटेज से आपका पैसा ईयर ऑन ईयर ग्रो कर रहा है। तो एक्स I R R काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है और बैक टेस्टिंग में भी मैंने सभी ही ई टी एफ्स के जो हमें टोटल रिटर्न्स मिल रहे हैं, साथ में मैंने X I R R returns भी कंपेयर किए कि कितने एक्स I R R से हमारा पैसा ग्रो हो रहा है। So I hope this concept is clear. Now let's see हमने कौन कौन से ई टी एफ्स कंसिडर करे हैं बैक टेस्टिंग के लिए। यहाँ पर उन सभी ई टी एफ्स के आप कोड्स देख सकते हो और साथ में उनके बेंचमार्क इंडेक्स कौन से कौन से हैं वो आप चेक कर सकते हो। And finally let's see the back testing result. सबसे पहले हम माइनस फाइव परसेंटेज के फर्स्ट एवरेज नंबर के साथ बैक टेस्टेड रिजल्ट्स देखेंगे।
So yeah here you guys can see कि हमारा जो स्टार्ट डेट था, एंड डेट था, हमारा पर ट्रांजैक्शन यहाँ पर मैंने टेन थाउजेंड कंसिडर किया था, बट ये आपके लिए डिफरेंट हो सकता है। ये बस बैक टेस्टिंग के लिए मैंने एक हाइपोथेटिकल नंबर चूज़ किया था। फिर फाइव परसेंटेज का सेल टारगेट, हमारा एवरेजिंग नंबर। अब सबसे पहले देखते हैं निफ्टी बीस के रिजल्ट्स। तो यहाँ पर उसका जो एक्चुअल स्टार्ट डेट था वो था सेकेंड जैन 2018, क्योंकि फर्स्ट जैन को हॉलीडे था तो सेकेंड जैन से शुरू हुआ था। तब से लेके थर्टी अक्टूबर तक टोटल सिक्सटी नाइन मंथ का पीरियड है जिसमें हमने ये चीज़ टेस्ट करी है। और वहाँ पर कितनी बार हमारा टारगेट अचीव हुआ, फाइव परसेंट का जो टारगेट था वो वन हंड्रेड एंड फोर्टीन टाइम्स अचीव हुआ। इतनी बार हमें वो टारगेट मिला और इतनी बार हमने प्रॉफिट बुक किया। और ये जो एक सौ चौदह बार हमें टारगेट मिला, हर बार ये डिफरेंट डिफरेंट डेज़ में मिला होगा। मतलब हो सकता है कि कुछ बार ये हमें तीन दिन में ही टारगेट मिल गया हो, कुछ बार इसमें दो सौ दिन भी लग गए हों, तो ऐसी सिचुएशंस भी आती है। तो इन सभी का अगर एक एवरेज नंबर निकाले, एवरेज नंबर ऑफ डेज, तो वो एवरेज नंबर निकल कर आता है eighteen, on an average eighteen days के आसपास में ये टारगेट आता है। हो सकता है किसी वक्त ये टारगेट मिलने में सौ दिन या फिर दो सौ दिन से भी ऊपर लग जाए, लेकिन वहाँ पर आपको पेशेंस रखना होगा। अगर कभी टारगेट जल्दी मिल जाएगा तो कभी टारगेट लेट भी मिल सकता है। बस आपको ये एक एवरेज नंबर से थोड़ा आइडिया आ जाएगा कि मेजोरिटी ऑफ टाइम कितने डेज के आसपास टारगेट मिल जाता है हमें। उसके बाद हम देखेंगे maximum invested amount among all the trades. जितनी भी ट्रेड्स हमने एग्जीक्यूट करी, जितने भी बाइज हुए थे, जितने भी सेल हुए थे, उसमें एक बार में मैक्सिमम अमाउंट कितना इन्वेस्ट हुआ था, तो वो था twenty nine thousand nine hundred and six rupees, यानी मैक्सिमम थ्री एवरेजेस, तीन एवरेजेस से ऊपर गया ही नहीं। हमने टेन थाउजेंड रुपीज़ का अमाउंट सेट किया था और वहाँ पर आप देख सकते हो थर्टी थाउजेंड मैक्स इन्वेस्ट गया। और ये ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का मीनिंग ऐसा है कि जितने भी ट्रेड्स आज तक एग्जीक्यूट हुए, हो सकता है उसमें से एक या दो ट्रेड के अंदर ही मैक्सिमम तीन एवरेजेस तक गया हो, बाकी यूजुअली वन या फिर टू सेकेंड एवरेज तक में आपका टारगेट ज़्यादातर मिल ही जाता है। सो, ये एक वो केस है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ही फॉल आ जाता है, वहाँ पर आपको और ज़्यादा एवरेजिंग करनी पड़ेगी। और ये पूरे पाँच सालों के दौरान टोटल कितने प्रॉफिट्स जनरेट हुए, तो वो नंबर है sixty two thousand four hundred and ninety nine rupees. हमारा यहाँ पर मैक्स इन्वेस्टमेंट गया ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ तक और हमें रिटर्न्स मिले around sixty two thousand rupees के। तो वो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का कितना परसेंटेज हो गया, टू हंड्रेड परसेंटेज, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ऑलमोस्ट टू हंड्रेड परसेंटेज के एब्सोल्यूट रिटर्न्स जनरेट हुए। लेकिन ये टू हंड्रेड परसेंटेज एक एक्यूरेट नंबर नहीं है, क्योंकि हर बारी हमारा थर्टी थाउजेंड ही पैसा अटका हो ऐसा नहीं है। इस पूरी जर्नी के दौरान हो सकता है काफ़ी सारे ट्रेड्स के अंदर हमारा सिर्फ टेन थाउजेंड रुपीज़ ही स्टक हुआ हो। सो ये जो टू हंड्रेड परसेंटेज है ये एक एक्यूरेट नंबर नहीं है रिटर्न्स को जज करने का। तो वहाँ पर हमने इन सभी ट्रांजैक्शंस का X I R R calculate किया और एक्स I R R से हमें पता चलता है कि चाहे हमारा टेन थाउजेंड रुपीज़ स्टक हुआ था, ट्वेंटी थाउजेंड स्टक हुआ था, बट ओवरऑल जितने भी बाई सेल ट्रांजैक्शन हुए वो सभी कंसिडर करने के बाद हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट 67 परसेंटेज से ग्रो हुआ है। So I hope this is clear. अब जो हमारा लास्ट टारगेट आया था उसके बाद 30 अक्टूबर 2023 तक हमारी कोई करंट होल्डिंग थी क्या? तो हाँ, वहाँ पर हमारी करंट होल्डिंग थी नाइन्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़। वहाँ पर भी लास्ट ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट हुआ था, लेकिन उसके बाद टारगेट अब तक नहीं आया। और ये जो करंट होल्डिंग है उसके ऊपर हमारा नोशनल लॉस कितना चल रहा है, तो वो है minus two hundred and forty three rupees. और इसको परसेंटेज के टर्म्स में देखेंगे तो हमारा फिलहाल नोशनल लॉस चल रहा है minus two point forty four percentage. अब यहाँ पर दो केस होंगे, या तो माइनस फाइव परसेंटेज तक जाता है तो हमें सेकेंड बाई करना पड़ेगा, और अगर फाइव परसेंटेज का टारगेट मिल जाता है तो वहीं पर हम सेल कर देंगे ये जो भी हमारी करंट होल्डिंग है उसको। अब ये स्ट्रेटेजी के रिटर्न्स को हम कंपेयर करते हैं ओवरऑल इन्वेस्टमेंट से कि अगर आपने उस etf के अंदर पाँच सालों पहले इन्वेस्ट किया होता तो आपका पैसा कितने एक्स I R R से ग्रो होता और कितने एब्सोल्यूट रिटर्न्स जनरेट होते। तो इन पाँच सालों के अंदर निफ्टी बीज ने जो एब्सोल्यूट परसेंटेज में रिटर्न्स जनरेट किए हैं वो है 96 परसेंटेज। ये है एब्सोल्यूट रिटर्न्स और ये एक्स I R R terms में कितने परसेंटेज से ग्रो हुआ, यानी ईयर ऑन ईयर ये ग्रो हुआ है 12.32 परसेंटेज से। सो यहाँ पर आपका एक्स I R R है सिर्फ 12 परसेंटेज। वहीं हमारी स्ट्रेटेजी के अंदर आपका पैसा 67 परसेंटेज के एक्स I R R से ग्रो हो रहा था। अगर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के दौरान हम ओवरऑल फॉल देखेंगे निफ्टी के ऑल टाइम हाई से, तो वो कितना था, माइनस फोर्टी फोर परसेंटेज, यानी मैक्स जो निफ्टी गया था उसके बाद उसका ओवरऑल कितने परसेंटेज तक वो डाउन आया था वापस, वो था minus forty four percentage during Covid crash. तो ये नंबर आप देख सकते हो, इस पूरी इन्वेस्टमेंट जर्नी के दौरान बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो माइनस टेन या माइनस ट्वेंटी परसेंटेज पर ही अपना इन्वेस्टमेंट एग्जिट करके निकल गए होंगे, तो वहाँ पर उन्होंने लॉसेस देखे होंगे। बट वहीं पर अगर आप ये स्ट्रेटेजी फॉलो करते तो आप कंटिन्यूसली प्रॉफिट्स भी बुक करते रहते और साथ ही साथ आप डरते नहीं, एवरेजिंग करने से नहीं डरते, क्योंकि आपको एक फिक्स नंबर पता होता कि मुझे इतने इतने नंबर पर एवरेजिंग करनी है और इतने टारगेट पर मुझे सेल करना है, और फिर से वो टारगेट आ ही जाता जैसा कि हमने बैक टेस्टिंग में देखा। और ये तो रिजल्ट्स थे सिर्फ निफ्टी बीस के, और इसी तरह से मैंने सारे ही ETFs को बैक टेस्ट किया और उसके रिजल्ट्स क्या निकल कर आए, चलिए मैं एक साथ ही सभी के रिजल्ट शेयर कर देता हूँ। सो ये रहे, यहाँ पर आप देख सकते हो। अब चलिए इसको गौर से थोड़ा सा कंपेयर करते हैं। कुछ लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा फिलहाल कि यहाँ पर जो एक्स I R R आपकी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी में है वो एब्सोल्यूट रिटर्न से ज़्यादा कैसे है। यहाँ पर ओवरऑल टाइम पीरियड तक आपका पैसा इन्वेस्टेड नहीं रह रहा है। मेरा मतलब पूरे पाँच सालों का जब आप एब्सोल्यूट रिटर्न्स और X I R R compare करोगे, वहाँ पर हर एक दिन तक आपका पैसा इन्वेस्टेड था उसके अंदर। लेकिन जब हम ट्रेडिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर आप हर एक etf के अंदर ये नंबर देख सकते हो, average days taken to achieve the target.
तो ये एवरेज डेज यानी आप पूरे साल के लिए इन्वेस्टेड नहीं थे, या तो 18 दिन के लिए इन्वेस्टेड थे हर एक ट्रेड के दौरान। निफ्टी बीस के अंदर ये नंबर 18 है, दैट मीन्स आप ऑन एन एवरेज हर एक ट्रेड के अंदर 18 डेज तक इन्वेस्टेड थे। तो उन 18 डेज के पीरियड में जब तक आप इन्वेस्टेड थे तब तक आपका पैसा कितने एक्स I R R से ग्रो हुआ है, तो वो X I R R number बहुत ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पर एक्स I R R ज़्यादा निकल कर आ रहा है अगर कंपेयर किया जाए एब्सोल्यूट रिटर्न से। Now in back testing results में आप एक चीज़ नोटिस करोगे, हर एक etf का जो स्टार्टिंग डेट है वो सेकेंड जैन 2018 नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे ई टी एफ्स बाद में लॉन्च हुए थे, रिसेंटली ही लॉन्च हुए हैं, और कुछ ई टी एफ्स का गूगल फाइनेंस पर ज़्यादा पास का डेटा अवेलेबल नहीं है। अब जो चीज़ मैं आपको शुरू में कह रहा था कि ऐसा नहीं होने वाला सिर्फ टेन परसेंटेज ही अमाउंट आपका इन्वेस्टेड रहेगा, बाकी नाइन्टी परसेंटेज नहीं रहेगा, वो चीज़ आपको ये देखकर समझ आएगा। अगर आप सभी ई टी एफ्स के अंदर एक टाइम पे ये स्ट्रेटेजी यूज़ करते हो तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंटेज जितना पैसा आपका इन्वेस्टेड रहेगा किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर, और बाकी फिफ्टी परसेंट आपको एवरेजिंग के लिए साइड में रखना होगा, क्योंकि अगर किसी etf के अंदर टारगेट आता है तो दूसरे etf के अंदर एवरेजिंग होगा, तो ये यहाँ पर मनी रोटेशन काफ़ी ज़्यादा चलता रहेगा। किसी etf के अंदर टारगेट आ रहा है, किसी के अंदर एवरेजिंग हो रहा है, ये साइकिल कंटिन्यू होती रहेगी और आपका पैसा कंटिन्यूसली रोटेट होता रहेगा। यानी बहुत ज़्यादा पैसा आइडल पड़ा हुआ है ऐसा भी नहीं होगा, और जितना पैसा इन्वेस्टेड है उसके ऊपर भी आप लगातार प्रॉफिट्स बुक करते जाओगे। और इस पूरे पीरियड के दौरान इन 12 ई टी एफ्स का टोटल प्रॉफिट नंबर हम देखेंगे तो वो था three lakh seventy seven thousand rupees, अगर आपने ये स्ट्रेटेजी यूज़ करी होती और इस तरीके की एवरेजिंग करी होती तो। और इस दौरान चार्जेस जो आपके कटे होते वो होते thirty thousand four hundred and fifty. Obviously ये एक एक्यूरेट नंबर नहीं है क्योंकि ब्रोकरेज हर एक ब्रोकर में डिफरेंट हो सकता है, काफ़ी सारे चार्जेस में डिफरेंस आ चुका है पिछले पाँच सालों में। एंड अलॉन्ग विद दिस आप यहाँ पर जितने भी प्रॉफिट्स जनरेट करोगे उस पर भी आपको short term capital gains tax भी शायद देना पड़ सकता है, तो एस टी सी जी की भी लाइबिलिटी आ जाएगी इस केस के अंदर, तो वो भी आपको कंसिडर करना पड़ेगा। इस स्ट्रेटेजी के एक्चुअल एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, वो हम अभी आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट ये सारी चीज़ें आपको अभी दिखाना ज़रूरी है क्योंकि आप बाद में कंफ्यूज ना हो। अब चलिए हर एक etf का एक्स I R R और एब्सोल्यूट रिटर्न्स को हम कंपेयर करेंगे अगर, तो यहाँ पर निफ्टी बीस में आप देख सकते हो कि आपका पैसा काफ़ी तेज़ी से ग्रो हुआ है अगर कंपेयर किया जाए इन्वेस्टिंग से। अगर हम कोटक अल्फा का देखेंगे तो यहाँ पर अगर आपने इन्वेस्ट किया होता तो अब तक भी आपको कुछ रिटर्न्स नहीं मिले होते आपके इन्वेस्टमेंट अमाउंट के ऊपर। आपके जो एब्सोल्यूट रिटर्न्स थे वो माइनस फोर्टी थ्री परसेंटेज थे, लेकिन वहीं पर कोटक अल्फा के अंदर जो आपके रिटर्न्स है वो है thirty four point zero one percentage का X I R R returns, और साथ ही जो एब्सोल्यूट रिटर्न्स आपने जनरेट किए वो थे ट्वेंटी टू परसेंटेज। इसी तरीके से आप हर एक etf का देख सकते हो, अगर आप एक्स I R R को कंपेयर करोगे तो हर एक etf के अंदर हमारी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के अंदर जो एक्स I R R generate हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा है, बिकॉज इस ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के अंदर आपका पैसा कंटिन्यूसली रोटेट हो रहा है, सारा पैसा हर एक दिन तक इन्वेस्टेड नहीं रह रहा है, और साथ ही यहाँ पर सिर्फ फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंटेज पैसा आपका ऑन एन एवरेज इन्वेस्टेड रहेगा हर एक पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर। लेकिन वहीं जब इन्वेस्टिंग की बात करते हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट कैपिटल हर एक दिन के लिए इन्वेस्टेड रहता है।
तो अगर आप ओवरऑल पूरे अमाउंट के साथ कंपेयर करने जाओगे तो इस ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के रिटर्न्स टू एक्स या फिर टू पॉइंट फाइव एक्स हो सकते हैं अगर कंपेयर किया जाए इन्वेस्टिंग से। मैं शुरू से कहते हुए आया हूँ कि Stock Market के अंदर आपको अपनी एक्सपेक्टेशंस रियल रखनी पड़ेगी, अनरियल नहीं। यहाँ पर आप सोचोगे कि इन्वेस्टमेंट के कंपैरिजन में आपको टेन एक्स या फिर ट्वेंटी एक्स या थर्टी एक्स जितने रिटर्न्स मिल जाएंगे, ऐसा नहीं होने वाला है। सो माइनस फाइव परसेंटेज के एवरेजिंग के साथ जो हमारे टोटल रिटर्न्स जनरेट हुए वो है three lakh seventy seven thousand rupees. अगर इसको हम माइनस टू परसेंटेज की एवरेजिंग के साथ कंपेयर करेंगे तो माइनस टू परसेंटेज के रिटर्न्स और भी बेहतर निकल कर आए। चलिए उनके रिटर्न्स को कंपेयर करते हैं। सो, जब मैंने इस स्ट्रेटेजी को माइनस टू परसेंटेज के ऊपर बैक टेस्ट किया तो वहाँ पर निफ्टी के अंदर जो मैक्सिमम एवरेजेस हुए थे वो एटी थाउजेंड रुपीज़ तक का आपका इन्वेस्टमेंट गया था, यानी मैक्सिमम आठ नंबर तक भी एवरेजिंग हुई थी जब हमने माइनस टू परसेंटेज के ऊपर ये बैक टेस्ट किया। तो यहाँ पर आपका मैक्स इन्वेस्टमेंट अमाउंट भी बढ़ गया, साथ ही आपके जो रिटर्न्स थे वो भी बढ़ गए, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के रिटर्न्स जनरेट हुए। इसको एक्स आई आर आर के फॉर्म में देखोगे तो यहाँ पर भी आपका X I R R sixty two percentage से ग्रो हो रहा है। लेकिन अगर आप एब्सोल्यूट रिटर्न्स के फॉर्म में देखोगे तो यहाँ पर रिटर्न्स काफ़ी कम हो जाते हैं, एब्सोल्यूट रिटर्न्स के फॉर्म में नाइन्टी फोर परसेंटेज। इसीलिए हमें एब्सोल्यूट रिटर्न से एक्यूरेट नंबर नहीं पता चल पाता। पिछली बार हमें टू हंड्रेड दिख रहा था, यहाँ पर नाइन्टी फोर दिख रहा है, बट तब भी एक्स आई आर आर बिल्कुल सेम है। माइनस फाइव परसेंटेज में हमारा X I R R sixty seven percentage था, यहाँ पर हमारा X I R R sixty two percentage है, यानी सेम ही स्पीड से दोनों ही बार ये पैसा ग्रो हुआ है। लेकिन माइनस टू परसेंटेज में आपको फ़ायदा क्या मिल जाएगा कि आपका मनी रोटेशन और ज़्यादा स्पीड से होगा जितना माइनस फाइव परसेंटेज में हो रहा था। तो यहाँ पर आपको जल्दी जल्दी टारगेट्स मिलते जाएंगे, जल्दी जल्दी एवरेजिंग होगा, तो आप बिल्कुल ऐसे बोर नहीं होगे, आप जल्दी जल्दी एवरेज भी कर पाओगे। ऑब्वियसली यहाँ पर ट्रांजैक्शंस भी बढ़ जाएंगे आपके, तो साथ ही चार्जेस भी बढ़ जाएंगे। तो जब सारे ही ई टी एफ्स के हम चार्जेस कंसिडर करते हैं तो यहाँ पर जो आपके चार्जेस हुए वो है thirty one thousand one hundred and fifty. जब माइनस फाइव परसेंटेज के हमने अप्रॉक्स चार्जेस देखे थे वो थर्टी थाउजेंड के आसपास थे, यहाँ पर थर्टी वन थाउजेंड के आसपास है। तो ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं निकल कर आया है। अब जिस भी नंबर के साथ आप कंफर्टेबल हो वो आपको चूज़ करना पड़ेगा, माइनस टू परसेंटेज या फिर माइनस फाइव परसेंटेज। अगर टोटल रिटर्न्स को हम कंपेयर करेंगे तो माइनस फाइव परसेंटेज में हमें रिटर्न्स मिल रहे थे three lakh seventy seven thousand rupees. वहीं पर अगर हम माइनस टू परसेंटेज के ओवरऑल सभी ई टी एफ्स के रिटर्न्स देखेंगे तो पिछले पाँच सालों में हमने जनरेट किए होते four lakh ninety five thousand rupees के returns. And minus two percentage वाले बैक टेस्टेड रिजल्ट्स में अगर आप सभी ई टी एफ्स पे गौर करोगे तो यहाँ पर C P S E E T F के अंदर मैक्सिमम टेंथ एवरेजिंग तक भी गया था, यानी दस के दस पार्ट्स कंप्लीटली इन्वेस्ट हो गए C P S E E T F के अंदर। और इन सभी के अंदर जो फिलहाल करंट होल्डिंग है वो आप देख सकते हो, थर्टी अक्टूबर ट्वेंटी थ्री को जितनी भी करंट होल्डिंग थी वो यहाँ पर है, उनके जितने नोशनल लॉसेस थे वो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं और इन सभी के एक्स I R R को आप लमसम के एक्स I R R से भी कंपेयर कर सकते हो। आप इस स्ट्रेटेजी को इन बारह ई टी एफ्स के अलावा अपने फेवरेट ई टी एफ्स में भी यूज़ कर सकते हो। कुछ महीना आप खुद से ट्रेड करो, उसके बाद आपको समझ आएगा कैसे सारी चीज़ें वर्क कर रही है और किस तरीके के आपको रिटर्न्स मिल रहे हैं। और साथ ही आपको पता चल जाएगा कि किस etf के अंदर आपको अच्छा परफॉर्मेंस मिल रहा है, किस etf के अंदर नहीं मिल रहा है। तो आप थोड़े वक्त तक यूज़ करोगे ये, बाद में आपको और ज़्यादा क्लैरिटी आएगी कि कहाँ पर इसको किस तरीके से इंप्लीमेंट करना है। दोस्तों, स्ट्रेटेजी आपको यूट्यूब के हज़ारों चैनल्स पर मिल जाएगी, लेकिन एक्चुअल लर्निंग वो होती है जहाँ पर आप बैक टेस्टिंग करो, पास्ट का डेटा देखो कि पास्ट के अंदर किस तरीके से रिटर्न्स जनरेट हुए हैं, क्या वो स्ट्रेटेजी एक्चुअली में काम कर भी रही है या नहीं। ये चीज़ जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये चीज़ ही मैं आपको भी सिखाना चाहता हूँ। आप कोई भी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी यूज़ कर रहे हो उसके पहले आपको इस तरीके की बैक टेस्टिंग ज़रूर करनी है। अगर ये स्ट्रेटेजी भी आप इंप्लीमेंट करने वाले हो तो आपके पास पास्ट का पूरा कच्चा चिट्ठा है, आपको पता है कौन से etf ने किस तरीके का परफॉर्मेंस दिखाया है। आप दोनों ही back tested results minus five percent minus two percentage वाले को एनालाइज कर सकते हो और जज कर सकते हो सारे ही ई का परफॉर्मेंस। उस हिसाब से अपना डिसीजन बना सकते हो कि आपको किस तरीके से कौन से etf में ट्रेड करना है। अब चलिए इस स्ट्रेटेजी के क्या क्या एडवांटेजेस है, क्या क्या डिसएडवांटेजेस है, उसको डिटेल में डिस्कस करते हैं, जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है। सबसे पहला एडवांटेज है, क्योंकि ये एक स्विंग ट्रेडिंग है तो आपको रोज़ अपने सिर्फ पाँच या दस मिनट ही देने हैं। सिर्फ एक टाइम फिक्स कर लो दस मिनट का, उसमें चेक कर लो कि सारे ही ई में क्या क्या परसेंटेज का गेन चल रहा है, क्या परसेंटेज का लॉस चल रहा है। अगर कहीं पे एवरेजिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है तुरंत एवरेज कर लो। तो इस चीज़ में आपको रोज़ के सिर्फ पाँच से दस मिनट ही लगेंगे, ज़्यादा टाइम आपको नहीं देना पड़ेगा। तो जो टाइम आप यहाँ पर पाँच दस मिनट का एक्स्ट्रा देने वाले हो उसके आपको रिवॉर्ड्स भी ज़्यादा मिलेंगे। सेकंड जो सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट एडवांटेज है इस स्ट्रेटेजी का कि क्रैश के अंदर भी आप बिना फियर के बाय इन डिप करते जाओगे। जब भी आप इन्वेस्ट करोगे और मार्केट का बड़ा फॉल आता है, अगर वहाँ पर आपके पास एक इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी भी नहीं होगी तो आप फियर के चलते अपने इन्वेस्टमेंट्स निकालने लग जाओगे या फिर डर के मारे और पैसा अपना इन्वेस्ट ही नहीं कर पाओगे मार्केट डिप्स के अंदर। लेकिन अगर इस तरह की स्ट्रेटेजी आप फॉलो करते हो तो हर एक मार्केट डिप पर भी आपके बाइज एग्जीक्यूट होते रहेंगे। आप हर एक डिप में बाई करते जाओगे, यानी लोअर लेवल्स पर जितना हो सके उतना आप बाई करते जाओगे, जिसका फ़ायदा आपको मिलेगा जब मार्केट फिर से राइज होगा। इन शॉर्ट ये स्ट्रेटेजी आपको बड़े लॉसेस से बचाएगी। etf जो सेफ माने जाते हैं उनका भी जब ड्रॉडाउन आता है वो minus fifty minus sixty percentage तक भी जाते हैं। ये हमने बैक टेस्टिंग में देखा, आप जाकर फिर से चेक कर सकते हो। बहुत सारे E T Fs minus fifty minus sixty percentage तक भी गिरे थे और उसके बाद वापस से ऊपर आए। तो तब तक का पेशेंस लेवल क्या आपके पास होगा इन्वेस्टिंग के दौरान, ये सोचने वाली चीज़ है। तो जो बड़े लॉसेस आप उतने बड़े डिप्स के अंदर बुक कर लेते उससे आप बच सकते हो। साथ ही स्ट्रेटेजी से आप कंटिन्यूसली प्रॉफिट्स भी बुक करते जाओगे, जिसकी वजह से आप में कॉन्फिडेंस बना रहेगा हर एक डिप में नया बाई एग्जीक्यूट करने का।
जो चीज़ इन्वेस्टिंग में करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है बड़े बड़े लॉसेज नहीं देख पाते लोग। थर्ड एडवांटेज कि यहाँ पर आपका पैसा अटका नहीं रहता कहीं भी अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो। यूजुअली लोग लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होल्ड कर पाते, वो रोज़ अगर किसी भी etf या किसी भी स्टॉक को लॉस में देख रहे हैं, वहाँ पर उनको ये होगा ही कि यार इसमें से निकल जाऊँ, कब एग्जिट करूँ, कब ये प्रॉफिट में आएगा। तो वो पेशेंस हर एक के पास नहीं होता। यही चीज़ आपको इस स्ट्रेटेजी के अंदर ज़रूर आ जाएगी क्योंकि कंटिन्यूसली आपका पैसा रोटेट होता रहेगा। यहाँ तक कि जब अगर मार्केट क्रैश भी आएगा तब आपको गोल्ड और सिल्वर जैसे ई भी प्रॉफिट्स कंटिन्यूसली बुक करके देते रहेंगे। बाकी ई भले उस टाइम पे प्रॉफिट्स ना दे बट गोल्ड सिल्वर में आपको तब प्रॉफिट मिल जाएगा। एंड नेक्स्ट एडवांटेज भी इसी से रिलेटेड है कि don't invest all your money at same time. जो काफ़ी सारे लोग कहते आए हैं, काफ़ी बड़े बड़े इन्वेस्टर्स कहते आए हैं कि अपना सारा पैसा सिर्फ एक बार में इन्वेस्ट मत कर दो, बैकअप में थोड़ा बहुत पैसा रखो, जब मार्केट फॉल आए तब उसको इन्वेस्ट करो। लेकिन ये चीज़ इन्वेस्टिंग में करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है क्योंकि हमें पता नहीं होता किस पॉइंट पे बाय करना है, किस पॉइंट पे सेल करना है, किस पॉइंट पे कितना और बाय करना है। बट यहाँ पर आप हमेशा सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंटेज आपका पैसा इन्वेस्टेड रहेगा, बाकी जो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंटेज आपने बैकअप में रखा हुआ है उसके लिए भी आपके पास एक स्ट्रेटेजी होगी कि उसको इन्वेस्ट कब करना है। तो आप बैकअप में भी अपना थोड़ा पैसा ज़रूर रखोगे। इस सेम स्ट्रेटेजी को आप स्टॉक्स में भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन स्टॉक्स के ज़ीरो होने के चांसेस ज़रूर होते हैं, तो वहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें कंसिडर करने की ज़रूरत है। अगर इस स्ट्रेटेजी को आप स्टॉक्स में यूज़ करना चाहते हो तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अच्छे फंडामेंटल्स वाले स्टॉक्स को पिक करना। और इसी चीज़ के बैक टेस्टेड रिजल्ट्स भी मैं आपको अगले वीडियो में शेयर करके ज़रूर दिखाऊंगा कि वहाँ पर आपका रिस्क कितना बढ़ जाता है, किस तरीके के रिवॉर्ड जनरेट होते हैं। स्टॉक्स के अंदर रिस्क भी बढ़ जाएगा, रिवॉर्ड्स भी बढ़ेंगे अगर आप ये स्ट्रेटेजी वहाँ पर इंप्लीमेंट करते हो तो। और वो वीडियो आपसे मिस ना हो इसलिए चैनल का पोस्ट नोटिफिकेशन अब भी ऑन कर दो, और अगर सब्सक्राइब अब तक नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, कर दो सब्सक्राइब कर दो प्लीज़। और वीडियो पर लाइक भी ज़रूर ड्रॉप कर देना गाइज, अगर मेरी मेहनत नज़र आती है आपको वीडियोस में तो प्लीज़ लाइक भी अभी ड्रॉप कर दो अगर नहीं किया है। Now let's discuss about one and only disadvantage जो मैंने एक्सपीरियंस किया है पिछले दो सालों में, वो है high amount of charges and taxes. So इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करने से पहले आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा कि यहाँ पर आपको चार्जेस एंड टैक्सेस भी ज़रूर पे करने पड़ेंगे। लेकिन बाकी जितने भी एडवांटेजेस आपको मिलने वाले हैं इस स्ट्रेटेजी के साथ, आप पेशेंटली इस स्ट्रेटेजी को फॉलो कर पाओगे, इतना मैं आपको कह सकता हूँ। एंड इस वीडियो को एज एन एजुकेशनल पर्पस ही कंसिडर करना, क्योंकि past performance does not guarantee future performance. Past performance को एनालाइज करके बस आप फ्यूचर का एक प्रेडिक्शन लगा सकते हो या फिर अंदाज़ा लगा सकते हो कि आगे वो स्ट्रेटेजी कैसे काम करेगी। तो ये कोई भी बाई सेल रिकमेंडेशन नहीं है, अपने हिसाब से एनालाइज करना सारी चीज़ों को, उसके बाद डिसाइड करना। और इस वीडियो में जो जो चीज़ें मैंने डिस्कस की है आपको उसी तरीके से बिल्कुल ये स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है, ऐसा भी नहीं है। हर एक की फ्लेक्सिबिलिटी, हर एक का टाइम होराइजन, हर एक की रिस्क कैपेसिटी डिफरेंट होती है, तो आपको उस हिसाब से डिसाइड करना है कि आपको कितने नंबर पे एवरेजिंग करनी है, कितने नंबर के ऊपर टारगेट्स बुक करने हैं, कौन से कौन से etf चूज़ करने हैं। ये सब कुछ आपको खुद के रिस्क फैक्टर्स के हिसाब से डिसाइड करना है। सो, आज के इस वीडियो में हमने etf की स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के बारे में सीखा। अगर अभी भी कुछ क्वेश्चंस है या फिर फीडबैक है, डाउट्स है, ओपिनियंस है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं सभी का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और अगर आपको एक लार्ज कैप इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी के बारे में जानना है जो लॉन्ग टर्म में आपको इंडेक्स के कंपैरिजन में ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न्स जनरेट करके दे, तो आप मेरा ये वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो जहाँ पर मैंने एक लार्ज कैप इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी के बारे में डिस्कस करा है। एंड अगर इस वीडियो से कुछ सीखने मिला हो तो प्लीज़ अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कर देना। एंड अगर मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहो तो मेरे इंस्टाग्राम पर भी आकर मुझे आप फॉलो कर सकते हो। So that's it for today's video. See you guys in the next video. Take care and bye.